आज का टॉपिक है कक्षा बारह में biology में मानव जनन, लेसन थ्री है मानव जनन, ठीक है। और इसको इंग्लिश में कहते हैं human reproduction, human reproduction, R E P R O duction, D U C T I O N, human reproduction. तो इसमें क्या लिखा हुआ है कि मानव में जनन क्रिया लैंगिक रूप से होती है। तो कौन सी जनन क्रिया होती है? लैंगिक रूप से। और जबकि हम जनन क्रिया कौन कौन सी हमने पढ़ाई है? अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन, ठीक है। लैंगिक और अलैंगिक दो प्रकार की जनन क्रियाएं पढ़ाई हैं, लेकिन हमारे अंदर जो होती है वो लैंगिक जनन होती है, लैंगिक जनन की क्रिया होती है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। अब सही है। इसके बाद क्या लिखा हुआ है इसमें देखिए, नर में नर युग्मक, देखो नर जो होता है, मेल जो होता है, जिसको इस तरह से हम लिखते हैं, नर में नर युग्मक बनते हैं। क्या बनते हैं? नर युग्मक, और शुक्राणु जिसे कहते हैं, ठीक है। और फीमेल जो होती है, फीमेल के अंदर क्या बनता है? अंडाणु बनते हैं। तो इसे शुक्राणु को हम क्या कहते हैं? नर युग्मक, और जो कि अगुणित होता है, और अंडाणु जो होता है ये भी अगुणित होता है, इसे ओवम कहते हैं इंग्लिश में, और हिंदी में अंड, अंडा कहते हैं, ओवा कहते हैं, ठीक है। मादा युग्मक कहते हैं इसे, मादा युग्मक बनता है मादा में और नर युग्मक बनता है नर में। जब दोनों संलयन, संलयन करते हैं, दोनों संलयन करते हैं, तब क्या बनता है? तो इस प्रक्रिया को हम लैंगिक जनन कहते हैं, द्वारा भ्रूण की बनने की क्रिया। इन दोनों को संलयन करने के बाद, फ्यूजन करने के बाद भ्रूण बनने का निर्माण होता है, और भ्रूण बनने के भ्रूण विकसित होकर संतान को निर्म, का निर्माण करता है, भ्रूण विकसित होकर संतान का निर्माण करता है। तो ये तो बन गया एम्ब्रियो, क्या बन गया? भ्रूण बन गया, भ्रूण बन गया, इससे संतान बनेगी, इससे संतान बनेगी। तो ये जो पूरी पूरी क्रिया है ये लैंगिक जनन है, लैंगिक रूप से लैंगिक रूप से नए संतान की उत्पत्ति करना। तो जो नर माता पिता जो हैं, नर और फीमेल जो हैं, ये लैंगिक रूप से मतलब लैंगिक कोशिकाओं द्वारा, नर युग्मक लैंगिक कोशिका और एक मादा युग्मक लैंगिक कोशिकाओं की सहायता से नए संतान की उत्पत्ति करता है। अब देखो इसमें दिखाया भी गया है कि नर पुरुष जो है इसके अंदर छियालीस गुणसूत्र होते हैं। नर पुरुष जो है इसके अंदर कितने गुण गुणसूत्र होते हैं? छियालीस गुणसूत्र होते हैं। चौवालीस तो समान होते हैं और दो भिन्न भिन्न होते हैं, मतलब लिंग गुणसूत्र होते हैं। ऐसी मादा गुण जो है इसमें चौवालीस तो समान होते हैं और दो लिंग गुणसूत्र होते हैं। और दो लिंग गुणसूत्र कौन कौन से होते हैं? एक्स और एक्स, ये तो हो गए मादा के। और इसमें क्या से होते हैं? चौवालीस प्लस एक्स बाई, दो गुण इस तरह से होते हैं। अब इन्हें अर्धसूत्री विभाजन द्वारा नर युग्मक बनते हैं। तेईस गुणसूत्र होते हैं इसमें। मादा युग्मक जो बनता है मादा स्त्री से, वो उसमें भी तेईस गुणसूत्र होते हैं। ये कैसे होते हैं? हैप्लॉइड, इन्हें कहते हैं हैप्लॉइड या अगुणित, अगुणित, अगुणित या हैप्लॉइड, हैप्लॉइड कहते हैं। इसे एन से व्यक्त करते हैं। किससे व्यक्त करेंगे? इसे एन से व्यक्त करेंगे। तेईस गुणसूत्र हो गए, आधे रह गए। ऊपर जो छियालीस गुणसूत्र थे ऊपर नर युग्मक नर पुरुष में, नर में, तो उसमें छियालीस गुणसूत्र थे, उसे हम टू एन से रिप्रेजेंट करते थे। इधर भी छियालीस गुणसूत्र थे, इसको भी हम टू एन से रिप्रेजेंट करते थे। लेकिन नर युग्मक जो हैं और मादा युग्मक जो हैं, ये इसे हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं, अर्थात ये हैप्लॉइड होते हैं। जबकि नर युग नर ये जो है इसमें टू एन होते हैं, टू एन गुणसूत्र होते हैं, या फिर इसमें छियालीस गुणसूत्र होते हैं। इसे टू एन से रिप्रेजेंट करते हैं द्विगुणित को, इसे द्विगुणित होते हैं। ये दोनों कैसे होते हैं? द्विगुणित, द्विगुणित, द्विगुणित होते हैं। द्विगुणित मादा स्त्री भी, स्त्री की कोशिकाएं भी होती हैं और, और नर की कोशिकाएं भी द्विगुणित होती हैं। इसे टू एन टू एन से रिप्रेजेंट करते हैं। टोटल छियालीस गुणसूत्र होते हैं, छियालीस छियालीस गुणसूत्र होते हैं। अर्धसूत्री विभाजन द्वारा जो होता है, अर्धसूत्री विभाजन में गुणसूत्रों की संख्या आधी रह जाती है, छियालीस के आधे तेईस रह गई। इसलिए ये कैसा हो गया? अगुणित हो गया, हैप्लॉइड हो गया। इसे एन से व्यक्त करते हैं। मादा युग्मक भी तेईस गुणसूत्र हो गए और एन से व्यक्त करते हैं। अब नर युग्मक में कौन कौन से गुणसूत्र होंगे? बाईस तो समान, चौवालीस के आगे बाईस, बाईस तो एक्स गुणसूत्र होंगे। और जो एक्स वाई है लिंग गुणसूत्र है, इनमें से कोई एक होगा, या तो एक्स होगा या फिर दूसरा शुक्राणु अगर हुआ तो दूसरा शुक्राणु टू एक्स बाईस प्लस बाई होगा। तो इस प्रकार एक तो शुक्राणु या इस प्रकार का होगा जिसमें बाईस गुणसूत्र ऑटोसोम्स होंगे और बाई एक लिंग गुणसूत्र होगा। ऐसे ही बाईस ऑटोसोम्स होंगे या फिर ऑटोसोम्स होंगे और साथ में एक्स लिंग गुणसूत्र होगा। तो या तो शुक्राणु इस तरह का होगा या फिर शुक्राणु वाई क्रोमोसोम वाला होगा या फिर एक्स क्रोमोसोम वाला होगा। मादा गुणसूत्र जो होते हैं इसमें तो एक ही प्रकार के अंडे बनेंगे क्योंकि इसमें डबल एक्स होते हैं लिंग गुणसूत्र, तो जो भी अंडा बनेगा उसमें 22 तो ऑटोसोम्स होंगे और एक लिंग गुणसूत्र होगा, वो भी एक्स ही होगा। ठीक है, अब जब इसकी इसका संलयन होगा, इसका क्या होगा, संलयन या फ्यूजन, इसे हम कहते हैं फ्यूजन। फ्यूजन, जब इसका फ्यूजन होगा तब इसमें क्या बनेगा, युग्मनज बनेगा। तब इसमें युग्मनज की युग्मनज का निर्माण होगा। युग्मनज को इंग्लिश में कहते हैं जाइगोट। जाइगोट बनेगा जो कि टू एन होता है, एन और एन मिलकर टू एन बनाता है, द्विगुणित होता है। जाइगोट कैसा होता है, द्विगुणित। जाइगोट कैसा होता है, द्विगुणित होता है। और इसे युग्मनज बनेगा और युग्मनज से भ्रूण का निर्माण होगा। भ्रूण भी द्विगुणित ही होता है। ठीक है, और भ्रूण में और या युग्मनज में दोनों में छियालीस छियालीस गुणसूत्रों की संख्या होगी। ठीक है, तो इस प्रकार की ये क्रिया होती है। नया और भ्रूण से क्या बनेगा, नया संतान बनेगा। नया संतान कैसा होगा, डिप्लॉइड होगा, अर्थात द्विगुणित होगा। ठीक है, गुणसूत्रों की संख्या कितनी होगी, 46 होगी। अब देखिए इसमें मानव जनन निम्नलिखित तीन परिक्रमों में पूर्ण होता है। पहला तो जो प्रक्रम है वो है निषेचन पूर्व घटना, निषेचन से पहले वाली घटनाएँ। निषेचन से पूर्व निम्नलिखित दो घटनाएँ होती हैं, दो ही घटनाएँ हो सकती हैं। पहला तो है युग्मक जनन। पहली क्या है, युग्मक जनन। इसे इंग्लिश में क्या कहेंगे, गैमेटोजेनेसिस। इंग्लिश में क्या कहते हैं इसे, गैमीटोजेनेसिस। अब गैमीटोजेनेसिस के बारे में देख लेते हैं कि नर तथा मादा युग्मकों, नर युग्मक और मादा युग्मक का निर्माण ही युग्मक जनन कहलाता है। मानव जनन से में यह दो प्रकार का होता है। तो नर में होगा युग्मक जनन तो उसे शुक्राणु जनन कहेंगे, और मादा में होगा तो इसे अंडाणु जनन कहेंगे। तो कैसे कैसे कौन कौन से होते हैं, पहला आ जाता है शुक्राणु जनन, स्पर्मेटोजेनेसिस। शुक्राणु जनन या स्पर्मेटोजेनेसिस। नर में युग्मक या शुक्राणु का निर्माण शुक्राणु जनन कहलाता है, इसमें स्पर्मेटोजेनेसिस कहलाता है। इसमें भाग लेने वाले अंग को पुरुष का जनन तंत्र, पुरुष का जनन तंत्र कहते हैं, पुरुष जनन तंत्र कहते हैं। पुरुष जनन तंत्र को इंग्लिश में क्या कहेंगे, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। इसे कहेंगे मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। पुरुष जनन तंत्र को दो भागों में विभाजित किया गया है।
दो भागों में इसके विभाजित किया गया है पुरुष जनन तंत्र को। देखिए कैसा है। पहला है का आर्थिक लैंगिक जनन, आर्थिक वो प्राथमिक लैंगिक अंग, प्राथमिक लैंगिक जन अंग। इसमें क्या है? प्राइमरी सेक्स ऑर्गन। तो ऐसा सेक्स ऑर्गन जो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन कहलाता है, जो प्राथमिक रूप से इंपॉर्टेंट होता है, शुक्राणु बनाने में इंपॉर्टेंट होता है। इसमें युग्मक का निर्माण होता है। ये मुख्य अंग, मुख्य अंग होता है, मुख्य लैंगिक अंग होता है, जैसे इसका नाम होता है वृषण। तो पुरुष में वृषण जो है या टेस्टिस जो है मुख्य लैंगिक मुख्य लैंगिक जनन होता है, इसी को प्राथमिक लैंगिक अंग कहते हैं। सहायक लैंगिक अंग, सहायक लैंगिक अंग कौन सा होता है? एसेसरी या सेकेंडरी सेक्सुअल ऑर्गन कौन सा कहलाते हैं? ये अंग जो मुख्यतः दो भागों में विभाजित किए गए हैं, मतलब ऐसे अंग जो प्राथमिक लैंगिक अंग को छोड़कर बाकी अंग होते हैं उन्हें सहायक लैंगिक या द्वितीयक लैंगिक अंग कहते हैं। ये दो प्रकार के हो सकते हैं, होते हैं। पहला तो होता है सहायक नलिकाएं होती हैं, इसमें आती हैं, इसके अंतर्गत सहायक नलिकाएं आती हैं। जैसे ही कुछ नलिकाएं होती हैं, रेटे टेस्टिस, रेटे टेस्टिस होती हैं, शुक्राणु शुक्रवाहिकाएं होती हैं, बासा डिफरेंशिया होती हैं, अधिवृषण होती हैं, अधिवृषण होता है इसमें, और शुक्र वाहिनी होता है, वास डिफरेंस होता है। अधिवृषण को क्या कहते हैं? एपिडिडाइमिस, एपिडिडाइमिस। इसके बाद आता है सहायक ग्रंथियां। कुछ ग्रंथियां भी इसकी सहायता करती हैं शुक्राणु के निर्माण में, तो ये भी सहायक ग्रंथियां होती हैं, शुक्राशय, प्रोस्टेट ग्रंथि और बल्बोयूरेथ्रल ग्रंथि, ठीक है। तो ये जो ग्रंथियां होती हैं ये भी शुक्राणु में सहायता करती हैं वृषण, वो शुक्राणु को बनाने में। अब वृषण की संरचना देख लेते हैं, टेस्टिस की संरचना। मनुष्य में वृषण एक जोड़ी होता है, एक जोड़ी होता है जो थैलीनुमा संरचना में से ढके हुए रहते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं? स्क्रोटल सैक कहते हैं, वृषण कोश कहते हैं। देखिए ये, ये देखिए वृषण कोश, ये क्या है? वृषण कोश है, वृषण कोश, scrotal sac, scrotal sac, sac कहते हैं थैली जैसे रचना, स्क्रोटल सैक। इसके अंदर वृषण होते हैं, ये वृषण है, एक जोड़ी वृषण दिखाए गए हैं, ये वृषण है, ये दूसरा वृषण है, ठीक है, दो वृषण है, एक जोड़ी वृषण दिखाए गए हैं। इनका टेम्परेचर जो होता है दो से तीन डिग्री, जो नॉर्मल टेम्परेचर शरीर का टेम्परेचर उससे दो से तीन डिग्री कम होता है, डाउन होता है, कम होता है, सही है, शरीर से दो से तीन डिग्री कम होता है शरीर इसका टेम्परेचर, जिससे कि शुक्राणु बनने में इस कम टेम्परेचर की आवश्यकता होती है। वृषण की संरचना देख लीजिए। वृषण की संरचना में क्या है, सबसे बाहर की तरफ क्या है, ये वृषण है। वृषण में कुछ ये पिरामिड जैसे आकार के संरचनाएँ होती हैं जिसे हम वृषणीय पिंडक या टेस्टिकुलर लोब्यूल्स कहते हैं। ये ढाई सौ की संख्या यानी कि ढाई सौ होती है। इसमें से कुछ नलिकाएं होती हैं, शुक्रजनन जनक नलिका कहते हैं, एक से तीन होती हैं, प्रत्येक पिंडक में एक से तीन होती हैं। और शुक्र नलिकाएं होती हैं, दो प्रकार की शुक्र नलिका कोशिकाएं होती हैं इसमें। शुक्र नलिकाएं में एक तो होता है शुक्र जन कोशिका जो शुक्राणु को बनाते हैं, एक होती है सर्टोली कोशिका जो इनके भोजन प्रदान या पोषण प्रदान करते हैं। इनमें कुछ अंतराली कोशिकाएं भी पाई जाती हैं या लीडिंग कोशिकाएं पाई जाती हैं जो नर हार्मोन का स्रावण करती हैं, नर हार्मोन को बनाती हैं। लीडिंग कोशिकाएं पाई जाती हैं जो नर हार्मोन को बनाती हैं। सहायक नलिकाएं कौन कौन सी दिखाई गई हैं? शुक्राणु, शुक्रवाहिनी दिखाई गई है जो कि ऊपर की तरफ जा रही है, ये वृषण से निकलकर। अधिवृषण, अधिवृषण क्या होती है? ये, ये काफ़ी सारी फोल्डेड नली होती है जो बनाती है, इसे अधिवृषण या एपिडिडाइमिस कहते हैं। शुक्रवाहिकाएं, ये से निकलने वाली शुक्रवाहिका होती है। रेटेटेस्ट, रेटेटेस्टिस, रेटेटेस्टिस ये जाल होता है, रेटे मतलब जाल, जाल होता है, ये टेस्ट टेस्टिस से निकलने वाली नलिकाओं का जाल होता है, रेटेटेस्टिस कहलाता है। सहायक ग्रंथियां कौन कौन सी हैं? पहली सहायक ग्रंथि है शुक्रा, शुक्राशय या सेमिनल वेसाइकिल। यह एक द्विपालित मतलब डबल होती है, द्विपालित थैली नुमा संरचना होती है जिसमें वीर्य का अधिकांश भाग बनता है। अधिकांश भाग किसमें बनता है वीर्य का? सेमिनल वेसाइकिल में या शुक्राशय में, शुक्राशय या सेमिनल वेसाइकिल में अधिकांश भाग बनता है। दूसरी ग्रंथि का नाम है प्रोस्टेट ग्रंथि। प्रोस्टेट ग्रंथि, प्रोस्टेट ग्लैंड। ये ग्रंथि मूत्र भाग के अधर तल पर स्थित होती है। जो मूत्र भाग होता है उसके अधर तल नीचे की तरफ स्थित होती है, अधर के नीचे वाला भाग। ये क्षारीय तरल स्रावित करती है। कौन सा? क्षारीय, क्षारीय तरल स्रावित करती है। ये मूत्र मार्ग की अम्लता को नष्ट कर देती है। ये मूत्र मार्ग की जो अम्लता है, टॉयलेट करने से, जो यूरिन पास करने से जो अम्लीय हो जाती है रास्ता, जो पैसेज रास्ता अम्लीय हो जाता है, उसको न्यूट्रलाइज करती है, फिर उसे क्षारीय कर देती है। ये क्षारीय तरल पदार्थ होता है, प्रोस्टेट ग्लैंड से निकलता है। काउपर्स ग्रंथि, काउपर्स ग्लैंड, ये एक जोड़ी होती है, ये मूत्र मार्ग की अम्लता को समाप्त करती है। ये भी मूत्र मार्ग की अम्लता को समाप्त करती है।
तथा योनि मार्ग को चिकना बनाकर मैथुन में सहायता करती है। और एक दूसरा काम क्या होता है, योनि मार्ग को जो वेजाइना होती है फीमेल की, उसको चिकना करके मैथुन बनाने, मैथुन की क्रिया में हेल्प करता है। ठीक है, तो इसके बाद अब आता है स्त्री जनन तंत्र। स्त्री जनन तंत्र में क्या है, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ये दो भागों में विभाजित किया गया है रिप्रोडक्टिव सिस्टम। एक तो प्राथमिक जनन अंग है अंडाशय, मादा में एक जोड़ी अंडाशय होता है। अंडाशय कितने होते हैं, एक जोड़ी होती है, ये दोनों तरफ होते हैं। और ये वृक्क के पीछे, कहाँ पर है, वृक्क के पीछे देहभित्ति से जुड़ा हुआ होता है। वृक्क के पीछे देहभित्ति से जुड़ा हुआ होता है। अंडाशय में परिधि की ओर और ग्राफियन, ग्राफिन पुटिकाएं, ग्राफियन पुटिकाएं जिसमें अंडाणु का निर्माण होता है। अंडाणु का निर्माण कहाँ होता है, ग्राफियन पुटिकाओं में निर्माण होता है। द्वितीयक जनन अंग कौन कौन से होते हैं, ये तो प्राथमिक अंग हो गया है। ये द्वितीयक जनन अंग कौन कौन से हैं, गर्भाशय, ओवरी जिसे कहते हैं। गर्भाशय को ओवरी नहीं कहते, गर्भाशय को गर्भाशय हो गया। एक जोड़ी गर्भाशय ग्रीवा, गर्भाशय ग्रीवा एक जोड़ी थोड़ी ना होती है, गलत लिखा हुआ है। गर्भाशय हो गया, गर्भाशय जोड़ी हो गया। एक जोड़ी अंडवाहिनी होती है, ओविडक्ट होती है। एक योनि होती है, वेजाइना होती है। बाह्य जननेंद्रियां एक्सटर्नल बाह्य ज्ञानेंद्रियां होती हैं और एक जोड़ी स्तन ग्रंथियां होती हैं। ये स्तन ग्रंथियां जो हैं ये भी द्वितीयक अंग का ही काम करती हैं। अब देखिए इसमें ये तो है ओवरी अंडाशय, ये है ओवरी अंडाशय, और अंडाशय जो होता है हमेशा प्राथमिक अंग होता है। हाँ, मनुष्य वो नर में तो शुक्राणु, वो नर में तो वृषण प्राथमिक जनन अंग होता है और यहाँ पर अंडाशय primary, primary sex organ, primary sex organ होता है। ठीक है, ये शुक्राशय, ये अंडाशय जो है, अंडाशय के ऊपर ये झालर जैसी नुमा संरचना पाई जाती है, इसे झालर या फिम्बरी कहते हैं। और ये फिम्बरी आगे चलकर एक मोटी नलिका से चिपकी बनी रहती है, जिसे कीपक कहते हैं, इन्फंडिबुलम कहते हैं। इन्फंडिबुलम के बाद आगे की ये नली जो है इसको हम क्या कहते हैं, फैलोपियन ट्यूब या अंडवाहिनी कहते हैं। अंडवाहिनी आगे जाकर इन इस्थमस या पतली हो जाती है, तो इसे हम इस्थमस या संकीर्ण भाग कहते हैं।
ठीक है। और बीच में जो भाग जहाँ फूला हुआ बड़ा वाला भाग है, ये ये बड़ा वाला भाग है और ये पतला वाला भाग है, तो जहाँ बड़ा और पतला भाग जिस स्थान पर मिलता है उसको हम एम्पुला कहते हैं। तो ये कीपक जो है, कीपक तो कीप के अब द्वारा कीप जैसी संरचना होती है जिसमें फिम्ब्री पाई जाती है। फिम्ब्री के बाद एम्पुला होता है चौड़ा भाग, उसके बाद इस्थमस होता है पतला भाग, ठीक है। तो अब इसमें अंडवाहिनी हो गई कि जो अंडाशय के बाद कीपक, कीपक और कीपक के बाद फिर पूरी ये अंडवाहिनी हो गई इस्थमस तक की। इस्थमस के बाद ये जो पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है ये गर्भाशय है। ये जो पोर्शन है ये गर्भाशय है। इस गर्भाशय में गर्भाशय है और ये गर्भाशय की मांसपेशियां हैं, इधर ये गर्भाशय की मांसपेशियां हैं और ये ऊपर की तरफ गर्भाशय की मांसपेशियां हैं, ठीक है। ये गर्भाशय की मांसपेशियां होती हैं और ये खाली स्थान होता है, गर्भाशय या यूट्रस का खाली स्थान होता है। और ये गर्भाशय नली ग्रीवा, ये क्या है? गर्भाशय ग्रीवा है। ये बन गया आपका गर्भाशय, गर्भाशय बन गया। और ये आप ये बन जाता है गर्भाशय, ये बन गया वेजाइना, योनि। तो योनि वाला भाग तो ये रहा, ये है ग्रीवा, ये क्या है? ग्रीवा, ये ग्रीवा वाला भाग है और ये गर्भाशय वाला भाग है, ये गर्भाशय वाला भाग है, ठीक है। तो इस प्रकार ये संरचना होती है इसकी। और ये ग्रीवा, ग्रीवा ये ऊपर वाला भाग नहीं है, ग्रीवा कौन सा भाग है? ये वाला भाग है, ठीक है। अब इसमें जो मांसपेशियां होती हैं ये तीन मांसपेशियां होती हैं। सबसे अंदर वाली होती है एंडोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम, बीच वाला, बीच वाली जो होती है उसे कहते हैं मायोमेट्रियम, और सबसे बाहर वाली जो होती है एक्सोमेट्रियम, ठीक है। ये इसमें नलिकाएं होती, मांसपेशियां होती हैं, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं इसका युग्मक जनन, मतलब युग्मक की, युग्मक जनन किस प्रकार होता है, कौन कौन से प्रकार के होते हैं। दो ही प्रकार के होंगे, नर में होगा तो फिर शुक्राणु जनन और माद फीमेल में होगा तो अंड जनन। तो शुक्राणु जनन जो है स्पर्मेटोजेनेसिस जिसे कहते हैं और अंड जनन को हम ओजेनेसिस कहते हैं। स्पर्मेटोजेनेसिस वृषण की, वृषण में शुक्राणु निर्माण करने की क्रिया को कहते हैं और अंडाशय में अंडाणु के निर्माण करने की क्रिया को हम अंडजनन कहते हैं।
शुक्राणु जनन जो होता है, स्पर्मेटोजेनेसिस की क्रिया ये किस प्रकार होती है ये देख लीजिए। अब सबसे पहले जो कोशिकाएं होती हैं इसमें जो शुक्राणु बनाने का काम करती हैं, सो बनाती हैं, वो द्विगुणित कोशिकाएं होती हैं, उन्हें हम शुक्रजन कोशिकाएं कहते हैं। इनमें समसूत्री विभाजन होता है और समसूत्री विभाजन मतलब समान गुणसूत्र रहते हैं और ये प्राथमिक शुक्रजन कोशिकाओं का निर्माण करते हैं, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट का निर्माण करते हैं। प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट अर्धसूत्री विभाजन द्वारा, अर्धसूत्री फर्स्ट विभाजन द्वारा दो अगुणित कोशिकाओं का निर्माण करते हैं, जिन्हें हम द्वितीयक शुक्रजनन कोशिका या सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट कहते हैं। इन सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट या द्वितीयक शुक्रजनन कोशिकाओं से के अर्धसूत्री विभाजन, द्वितीयक अर्धसूत्री विभाजन द्वारा चार अगुणित चार अगुणित कोशिकाएं बनती हैं, जिन्हें हम शुक्राणु प्रसू कहते हैं, स्पर्मेटिड्स कहते हैं। स्पर्मेटिड्स में कुछ मेटामॉर्फोसिस होता है, कायांतरण होता है, मेटामॉर्फोसिस की क्रिया होती है और फिर इसमें इस स्पर्म का या शुक्राणु का निर्माण हो जाता है। स्पर्मेटिड से शुक्राणु का निर्माण हो जाता है। स्पर्मेटिड गोल संरचनाएं होती हैं, जबकि स्पर्म कैसी होती हैं, इलोंगेटेड संरचना होती है। अंतराली कोशिकाएं भी पाई जाती हैं इनमें, जिनमें टेस्टोस्टेरोन का निर्माण होता है, जो कि मेल सेक्स हार्मोन है, इसका निर्माण होता है अंतराली कोशिकाओं से। शुक्राणु की संरचना देख लीजिए। शुक्राणु की संरचना में एक तो होता है हेड, हेड वाला पोर्शन होता है, दूसरा मिडिल भाग होता है और तीसरा टेल वाला पुच्छ वाला भाग होता है। हेड वाला शीर्ष वाला जो भाग है, इसमें आगे की तरफ एक्रोसोम होता है, आगे की तरफ एक्रोसोम होता है जो गोल्जी काय से मिलकर बना होता है, और पूरी जो हेड है बाकी इसमें बहुत काफ़ी बड़ा सा न्यूक्लियस पाया जाता है और थोड़ी सी मात्रा में केवल साइटोप्लाज्म पाया जाता है। साइटोप्लाज्म बहुत थोड़ा सा पाया जाता है, मोस्टली इसमें ये घिरा रहता है, न्यूक्लियस द्वारा ही घिरा रहता है। ठीक है, तो ये न्यूक्लियस होता है, केंद्रक होता है। इसकी ग्रीवा, ये ग्रीवा है, गर्दन है, ग्रीवा पाई जाती है, नेक पाई जाती है। अब आता है मिडिल भाग। मिडिल भाग जो होता है, मिडिल पीस होता है, इसमें माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया काफ़ी सारी माइटोकॉन्ड्रिया पाई जाती हैं, कम से कम 10 से 14 माइटोकॉन्ड्रिया इसमें मिडिल भाग में ही पाई जाती हैं। इसके बाद आता है नीचे टेल, और टेल जो होता है एक तंतु में आवरण, आवरण तंतु में होता है और आवरित होता है, आवरण से घिरा होता है।
अब देखते हैं ऊजेनेसिस। ऊजेनेसिस की क्रिया में अंडाशय में अंडाणु का निर्माण की क्रिया ऊजेनेसिस या ऊ अंडाणु जनन कहलाती है। इसमें क्या होता है कि मातृ मातृ युग्मक कोशिका जो होती है इसका अर्धसूत्री विभाजन होता है। पूर्वावस्था पहला प्रोफेज या फर्स्ट या पूर्वावस्था अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट में दो एन प्राथमिक अंडक बनते हैं, प्राइमरी ऊसाइट्स बनते हैं और प्राइमरी ऊसाइट्स के बाद इनमें प्राथमिक पुटक या प्राइमरी फॉलिकल्स का निर्माण होता है। अर्थात प्राइमरी अंडक जो है इसके चारों तरफ कोशिकाएं बनने लगती हैं, जिस कारण इसे हम प्राथमिक पुटक कहते हैं या प्राइमरी फॉलिकल कहते हैं। अब इसमें दो तरह की कोशिकाएं बन जाती हैं, एक के बाद एक, तो इसे द्वितीयक पुटक कहने लगते हैं। जब इसमें और ज़्यादा कोशिकाएं बन जाती हैं और लेयर्स बन जाती हैं तब इसे तृतीयक पुटक कहते हैं और इसके अंदर सेकेंडरी अंडक का निर्माण हो जाता है, प्राथमिक ध्रुवीय पिंडक का निर्माण हो जाता है। देखिए जोना पेलुसिडा, जेनो जोना पेलुसिडा, इसके बाहर की लेयर को हम जोना पेलुसिडा कहते हैं, ठीक है। और ये परिपक्व पुटक है या ग्राफिन फॉलिकल है। ग्राफिन फॉलिकल में अंड, अंडक के बाहर की तरफ जोना पेलुसिडा का निर्माण हो चुका होता है। अंडोत्सर्ग का मतलब होता है अंडे का बाहर निकलना, ओवरी से या अंडाशय से अंडे का बाहर निकलना ओवुलेशन कहलाता है। तो इसमें जब अंडा बाहर, अंडाणु बाहर की तरफ निकलता है, ओवा बाहर निकलता है, तो अंडाणु का परिपक्व पुटक से बाहर निकलना ही अंडोत्सर्ग कहलाता है। तब इस, इस अंड ओवा में जो बाहर की तरफ जोना पेलुसिडा की लेयर भी साथ में आती है। तो अब हमने इसमें क्या क्या देखा कि इसमें हमने देखा कि दो टू एन मतलब द्विगुणित कोशिका होती है, अंडजननी, अंडजनक कोशिका ऊगोनिया। ऊगोनिया की पूर्वावस्था फर्स्ट या अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट में, पूर्वावस्था फर्स्ट में प्राथमिक अंडक प्राइमरी ऊसाइट बनते हैं। प्राइमरी ऊसाइट के अर्धसूत्री फर्स्ट में ही पूर्ण हो जाता है और टू एन सॉरी एन अर्धसूत्री विभाजन होता है और द्वितीयक अंडक बनता है। द्वितीयक प्राथमिक पीड़क, एक तो पोलर बॉडी बनती है, प्रथम ध्रुवीय पीड़क first polar body, first polar body बनती है और एक द्वितीयक अंडक बनता है। द्वितीयक अंडक में अर्धसूत्री विभाजन सेकंड होता है और सेकंड के पश्चात द्वितीयक ध्रुवीय पिंडक, इसमें भी विभाजन होता है, इसमें भी विभाजन होता है और इसमें भी दो पीड़क बन पीड़क बन जाते हैं, पोलर बॉडी बन जाती हैं। तो दो पोलर बॉडी तो यहाँ बनती हैं और एक पोलर बॉडी द्वितीयक ध्रुवीय पिंडक इस यहाँ पर बनता है। तो इसमें तीन पोलर बॉडी बनती हैं और एक अंडाणु बनता है, एक अंडाणु बनता है। ठीक है, ये याद रखना है, ध्यान रखना है इसे। निषेचन की क्रिया जो होती है, फर्टिलाइजेशन की क्रिया, इसमें शुक्राणु का अंडाणु के साथ संलयन की क्रिया को हम क्या कहेंगे, निषेचन कहेंगे। अब इस क्रिया में क्या होता है कि अंडाणु जो है अंडाशय से, जो अंडाशय है अंडाशय से अंडाणु बाहर की तरफ निकलता है और ये इस्थमस में आता हुआ एम्पुला में आ जाता है। यहाँ पर एम्पुला में आ जाता है और एम्पुला में आने के बाद इधर से वेजाइना की साइड से शुक्राणु आते हैं, वेजाइना की साइड से शुक्राणु आते हैं और ये शुक्राणु चलते चलते हुए कहाँ चले जाते हैं, इस्थमस से होते हुए ये इस एम्पुला में चले जाते हैं। एम्पुला में दोनों का मिलन होता है, शुक्राणु अंडाणु का मिलन एम्पुला में होता है। और ये क्या है, ये यूट्रस है, ये आपको दिखाई दे रहा है, ये यूट्रस है सारा, इधर का ये सारा यूट्रस है, मांसपेशियां हैं, यूट्रस की मांसपेशियां हैं, ये सारी यूट्रस की मांसपेशियां, ये आपकी अंडनलिका है, ठीक है। तो फिम्ब्री, इन्फंडिबुलम, एम्पुला, एम्पुला में जाके इसका मिलन होता है। किसका किसका, अंडा, अंडाणु और बेजा, अंडाणु और शुक्राणु का। और बन, क्या बनता है, जाइगोट बनता है। क्या बनता है, द्विगुणित जाइगोट का निर्माण होता है। ये द्विगुणित जाइगोट के अंदर कोशिकाओं का ब्लास्टोमियर्स बनती हैं। ब्लास्टोमियर से फिर इसका काफ़ी सारी मॉरुला स्टेज बनती है, सोलह सेल्ड स्टेज, सोलह कोशिकाओं वाला मॉरुला स्टेज बनती है, सोलह सोलह सेल्ड स्टेज बनती है, फिर बत्तीस सेल्ड स्टेज बनती है जिसे मॉरुला कहते हैं। चौंसठ जब सेल्स बन जाती हैं, कोशिकाएं बन जाती हैं, तब इसे हम ब्लास्टुला कहते हैं। और ब्लास्टो का ब्लास्टुला के अंदर के अंदर एक कोशिका बन जाती है, एक कैविटी बन जाती है, इस कारण हम इसे ब्लास्टोसिस्ट कहते हैं। चौ चौंसठ के बाद एक एक सौ बत्तीस का कोशिकाएं बन जाती है, तब जाके इसका इम्प्लांटेशन होता है। पेरीमीट्रियम, बायोमीट्रियम और एंडोमीट्रियम, मायोमीट्रियम, बायो नहीं है, मायो है, मायो है, मायोमीट्रियम और एंडोमीट्रियम। तो इस इनमें जो एंडोमीट्रियम के अंदर इसका इम्प्लांटेशन हो जाता है, मतलब इसके अंदर ये धस जाता है। प्रत्यारोपण या अंतर्रोपण या प्रत्यारोपण जिसे हम कहते हैं इम्प्लांटेशन की क्रिया को। इसमें क्या होता है कि ब्लास्टोसिस्ट जो है का गर्भाशय के अंत भाग पर चिपकना या इम्प्लांटेशन कहलाता है। ठीक है, तो ये क्रिया, ये चैप्टर आपका समाप्त हुआ आज। अब नए चैप्टर से मिलेंगे, चैप्टर मिलेंगे। फिलहाल इस चैप्टर में इतना ही हमें पढ़ना है। मेरी वीडियो को लाइक शेयर अवश्य कर दें, अपने साथियों के साथ शेयर जरूर कर लें और इसे कंप्लीट कर लें अपने कॉपी पर।